Yeah. Hello everyone, welcome back to my channel Indra Dental Traveler Vlog. Me Doctor Rahul Tripathi, B D S M D S in prosthodontics and implantology, और मैं प्रैक्टिस करता हूं लखनऊ शहर में काफ़ी सालों से। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे leukoplakia के बारे में। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा किसी भी तरह की, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। अक्सर आपने देखा होगा जो लोग बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, अल्कोहल पीते हैं और तम्बाकू खाते हैं, तो उनके मुंह के अंदर एक मोटा सा सफ़ेद धब्बा पड़ जाता है, गल्फे पे पड़ जाता है, टंग पे पड़ जाता है, लिप्स पे पड़ जाता है, तो इसको कहते हैं leukoplakia. तो leukoplakia is a condition in which a thick white patch is usually form inside your mouth. इस पिक में आपने देखा होगा कि सफ़ेद धब्बा पड़ गया है चीक्स पे। सफ़ेद धब्बा जब पड़ जाता है तो ये और भी बीमारी में भी पाया जाता है, जैसे ओरल थ्रश हो गया, लाइकन प्लानस में भी सफ़ेद धब्बा पड़ जाता है। तो कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे ये मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा कि leukoplakia लाइकन प्लानस के बीच में क्या डिफरेंस होता है, कैसे हम पहचानेंगे कि व्हाइट पैच जो पड़ गया है कि ये leukoplakia है कि लाइकन प्लानस है, ये मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा। फिलहाल अभी हम बात करेंगे leukoplakia की। leukoplakia जो होता है it is non cancerous होता है, ये cancer नहीं होता है। अगर इसको सही ढंग से या सही टाइम पे इसका इलाज नहीं होता है तो ये cancer में कन्वर्ट हो सकता है। चलिए जानते हैं कि leukoplakia हमारे माउथ के अंदर कहां कहां पाया जाता है। हमारे माउथ में leukoplakia चार कॉमनली एरिया में पाया जाता है। पहला होता है gums, मतलब कि मसूड़े, दूसरा मतलब कि मसूड़ा, दूसरा होता है इनसाइड your cheeks, मतलब कि गल्फा, तीसरा होता है गल्फा, तीसरा होता है जबान के ऊपर या जबान के नीचे पाया जाता है, और चौथा आपके लिप्स में, मतलब कि होठों पे पाया जाता है। ये जानते हैं Symptoms क्या होते हैं leukoplakia के। किसी पेशेंट में व्हाइट पैच पाया जाता है, किसी में ग्रे कलर का होता है, काफी मोटा होता है, हार्ड होता है और सरफेस से थोड़ा सा उठा होता है। जब आप उसको स्क्रब करने की कोशिश करेंगे या उसको रब करने की कोशिश करेंगे, निकालने की कोशिश करेंगे तो वो निकलता नहीं है। यूजुअली क्या होता है, जब शुरुआती स्टेज में जब वो बनने लगता है तो हमें पता भी नहीं लगता है, क्योंकि ये इसमें पेन नहीं होता है। जो व्हाइट पैच आपका गल्फे पे पड़ जाता है या टंग पे पड़ जाता है या लिप्स में पड़ जाता है, ये दर्द नहीं करता है। एक बात मैं आपसे बताना चाहता हूं, जो व्हाइट पैच आपके मुंह में पड़ जाता है वो अगर धीरे धीरे रेड स्पॉट में कन्वर्ट होता है या उसमें लालपन आने लगता है, तो बिल्कुल आप सतर्क हो जाइए, क्योंकि आपका जो leukoplakia है वो cancer में कन्वर्ट हो रहा है। तो जब भी आपका व्हाइट पैच आपके मुंह में पड़ रहा है तो तभी जाके आप अपने नियरेस्ट डेंटिस्ट के पास जाइए और तुरंत उसको दिखाइए।
चलिए अब हम बात करते हैं what are the cause of leukoplakia, मतलब कि क्या कारण होता है leukoplakia बनने का। सारी रिसर्च हो चुकी है leukoplakia पर, लेकिन अभी तक आ, सही कारण नहीं पता लगा है leukoplakia का। तो जो कॉज है वो अभी तक अननोन है, लेकिन ज्यादातर जो leukoplakia है जो पेशेंट में पाए जाते हैं वो उन पेशेंट में ज्यादातर पाया जाता है जो बहुत ही ज्यादा हैवी स्मोकिंग करते हैं, बहुत ज्यादा अल्कोहल पीते हैं, तंबाकू बहुत ज्यादा खाते हैं, खासकर उस एरिया में पाया जाता है। आपने अक्सर देखा होगा जो तंबाकू लोग खाते हैं और गल्फे पे रख लेते हैं, तो जो गल्फे जो इस जिस एरिया पे तंबाकू चबा के रखते हैं उस एरिया में ज्यादातर leukoplakia पाया जाता है।
एरिका नट या बीटल नट चबाने से भी leukoplakia हो जाता है। जैसे कि सुपारी जो लोग चबाते हैं खाते हैं उनको भी leukoplakia हो जाता है। चलिए ये तो बात है, लेकिन कुछ और भी कारण होते हैं जिनकी वजह से leukoplakia हो सकता है। अगर आपके दांत काफ़ी अनइवन है, मतलब कि काफ़ी शार्प हैं, आगे पीछे हैं, और वो अक्सर जब आप बात करते हैं या फिर खाना खाते हैं तो गल्फा आपका कटता है, तो उसकी जो बार बार कटने की वजह से भी leukoplakia हो जाता है। उन पेशेंट में भी बहुत ज़्यादा leukoplakia होने के चांसेस हो जाते हैं जो कि कंप्लीट डेंचर पहनते हैं या फिर आर पी डी पहनते हैं, मतलब कि जो निकालने बैठाने वाली प्लेट होती है, अगर वो सही से नहीं बैठा है या बार बार पेशेंट को चुभ रहा है या काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव स्किन है पेशेंट की, तो उसमें भी leukoplakia हो जाता है डेंचर के कारण। और ज़्यादातर वो जो एरिया होता है वो होता है रिज एरिया, मतलब कि जिस पे डेंचर रखा जाता है, जो मसूड़ा होता है, जो रिज होती है, उस पर ज़्यादातर leukoplakia बन जाता है। सारी रिसर्च हुई है कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से भी leukoplakia हो जाता है, ज़्यादातर लोअर लिप्स में पाया जाता है। leukoplakia का पेशेंट अगर डेंटिस्ट के पास पहुंचता है तो डेंटिस्ट कैसे उसको डायग्नोज करेगा, चलिए जानते हैं। First point, oral examination. से ये पता लगता है कि जो व्हाइट पैच है वो किस एरिया में सबसे ज़्यादा पाया गया है, कि चीक्स पे है, टंग पे है, लिप्स पे है, कौन से एरिया पे है, उसका साइज क्या है, उसका अपीयरेंस क्या है, अगर व्हाइट पैच बहुत छोटा है कि बड़ा है, सब चीज़ें जो हैं वो ओरल एग्जामिनेशन से ही पता लगेगी। सेकेंड पॉइंट, कॉज, कारण क्या है leukoplakia बनने का। तो डेंटिस्ट को हिस्ट्री लेनी चाहिए पेशेंट से, पेशेंट से बात करना चाहिए, क्या ऐसा वो कर रहा है जिसकी वजह से leukoplakia हो गया है, क्या वो कोई डेंचर तो नहीं पहन रहा है, क्या वो कोई तंबाकू, अल्कोहल या स्मोकिंग ऐसा कोई चीज़ तो नहीं कर रहा है। तो कारण, कॉज जाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर कोई भी कारण पाया नहीं गया है और वाइट पैच बहुत ही ज़्यादा लंबे समय से मुंह के अंदर है, मान के चलिए दो या तीन या चार
वीक से है। डेंटिस्ट वो एक्सीजनल बायोप्सी करवा सकता है। एक्सीजनल बायोप्सी क्या होता है, मान लीजिए कोई वाइट पैच है छोटा सा, वो उस एरिया को काट देता है और वो जो पैच है, वाइट पैच है, वो भेज देता है लैब में टेस्टिंग के लिए। मान के चलिए आपकी बायोप्सी की जो रिजल्ट है वो पॉजिटिव आता है, मान के चलिए cancer डिटेक्ट होता है, तो इसमें दो चीज है। अगर आपका व्हाइट पैच बहुत छोटे साइज का है, स्मॉल साइज का है, तो ऑलरेडी डेंटिस्ट उसको काट के लैब में भेज चुका है, तो फर्दर ट्रीटमेंट करने की जरूरत नहीं है। अगर व्हाइट पैच बहुत ही ज़्यादा बड़ा होता है, कई कई जगह होता है, कई एरिया में पाया गया है, तो ओरल सर्जन की हेल्प से एक छोटी सी सर्जरी की जाती है कि जहां जहां व्हाइट पैचेस होते हैं उसको काट के हटा देते हैं। यहाँ पर दो ट्रीटमेंट है, एक है मेडिकल ट्रीटमेंट, एक है सर्जिकल ट्रीटमेंट। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं मेडिकल ट्रीटमेंट की। सबसे पहले आपको सारी हैबिट, मतलब कि तमाकू, अल्कोहल, स्मोकिंग करना, ये सब बंद करना पड़ेगा आपको। रिच डाइट आपको लेना पड़ेगा, जो फ्रेश फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, वो आपको लेना पड़ेगा। जो सीजनिंग फ्रूट्स हैं वो बिल्कुल आपको खाने पड़ेंगे। ग्रीन वेजिटेबल्स हो गए वो आप खाना स्टार्ट कर सकते हैं। हम लोग रेटिनोइड्स देते हैं, विटामिन ए बेस्ड ट्रीटमेंट होता है, लीजन होता है उसको रिड्यूस करने में काफी मदद करता है। ओरली हम विटामिन ए और बीटा कैरोटीन देते हैं, ये जो व्हाइट पैच होता है उसको हटाने में काफी मदद करता है। लेकिन कुछ कुछ पेशेंटों में देखा गया है कि जब तक विटामिन ए या बीटा कैरोटीन जब तक पेशेंट ले रहा है तब तक तो व्हाइट पैच उसका चला जाता है, उसको छोड़ने पे कुछ दिनों के बाद वापस व्हाइट पैच आ जाता है। अगर पेशेंट के अंदर देखा गया है कि जो व्हाइट पैच है वो कन्वर्ट हो रहा है रेड पैच में, आ, मतलब कि वो cancer में कन्वर्ट हो रहा है, तो आइसोट्रिप्टिनोइन एक सप्लीमेंट है वो हम लोग देते हैं, जो कि कैंसरस जो चेंजेस होते हैं उसको प्रिवेंट करता है। अब हम बात करते हैं सर्जिकल मैनेजमेंट की। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है कि जो लीजन होता है उसको सर्जिकली रिमूव कर देते हैं, काट देते हैं। दस ten to twenty percent chances होते हैं कि वो वापस रीजनरेट कर जाए। सेकंड जो होता है लेजर ट्रीटमेंट से भी उसको ठीक किया जा सकता है। लेजर ट्रीटमेंट में क्या होता है, जो लीजन होता है, जो व्हाइट पैच होता है उसको काट दिया जाता है और उसको रिमूव कर देते हैं। तीसरा होता है थेरेपी होती है, फोटोडायनेमिक थेरेपी होती है। इसमें use of light activated cancer drug की मदद से लीजन को हटा दिया जाता है। चौथा होता है कायरोथेरेपी। कायरोथेरेपी में क्या होता है, लीजन को हटाने के लिए फ्रीजिंग करते हैं। लास्ट एंड लीस्ट होता है इलेक्ट्रोकॉटराइजेशन, मतलब कि इलेक्ट्रिकली हीटेड नीडल होती है, इंस्ट्रूमेंट होता है which is used to remove the lesion. अगर सर्जिकली व्हाइट पैच leukoplakia हटा दिया जाता है तो आपको आगे क्या करना है, तीन से चार महीने पे आपको डेंटिस्ट के पास जाना है ओरल एग्जामिन के लिए। डेंटिस्ट आपका ओरल एग्जामिन करेगा, ये चेक करेगा कि वापस कहीं रीजनरेट तो नहीं कर रहा है leukoplakia. अगर डेंटिस्ट को लगेगा कि वो वापस रीजनरेट कर रहा है तो वो दोबारा बायोप्सी करवा सकता है। आपको तीन साल तक लगातार जो है डेंटिस्ट के पास जाना पड़ेगा। अगर तीन साल तक आपका वापस रीजनरेट नहीं करता है तो बिल्कुल आप निश्चिंत हो जाइए कि आपको rest of the life leukoplakia नहीं होगा, अनटिल अनलेस कि आप हैबिट स्टार्ट ना करें। अगर आपको leukoplakia के रिगार्डिंग कुछ डाउट हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं, तो बिल्कुल आप नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं या आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी मेल आईडी है, आप उसमें भी कर सकते हैं, तो मैं आपको रिप्लाई बिल्कुल करूंगा। अगर आपको ये वीडियो मेरा पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ शेयर कर दीजिए जितना ज़्यादा हो सके। और बगल में एक बेल आइकन होगा, उसको भी दबा दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। अपना प्यार, अपना सपोर्ट इसी तरह दिखाते रहिएगा और मैं आपसे मिलूंगा एक अनदर वीडियो में। तब तक की बाय बाय, नमस्ते।